इस विडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से लिग गई है। हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। रक्ठ शर्करा की स्तर को कम करना मधुमे के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है. यदि आप आपने रक्ठ शर्करा के स्तर को नियंतरित कर सकते हैं, तो मधुमे की गंभीर जटिलताओं जैसे कि गुर्दे की खषती, आखों की खषती, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को भी कम किया जा सकता है इसके अतिरिक्ट मधुमेक के उचित नियंत्रन से हिरदे रोग और स्ट्रोक के जोखिम को भी कम किया जा सकता है उचित आहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी आपको इस दवा का उपयोग तब तक करते रहना चाहिए जब तक यह निर्धारत है क्योंकि यह आपके भविश्य के स्वास्थे की रक्षा कर रही है इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें इसे पूरा निगल लें इसे चबाएं कुचले या तोड़े नहीं टेनिप्राइड एम 1000 टैबलेट एसर को भोजन के साथ लेना बहतर होता है टेनिप्राइड एम 1000 टैबलेट एसर दो एंटिडाइबिटिक दवाओं का मिश्रण है मिटफॉमिन और टेनिप्राइड एक एंटिडाइबिटिक दवा यानि की बिगवानाइड है यह लीवर में ग्लूकोज के उत्पादन को कम करता है आतों से ग्लूकोज के अवशोशन में देरी करता है और इंसुलिन के प्रती शरीर की समवेधनशीलता को बढ़ाता है टेनिल इगलिप्टिन एक डाइप्टिडाइल प्लैप्टिडेस चार अवर ओधख है जो अग्नियाशे से इंसुलिन की रिहाई को बढ़ा कर और रक्ट शर्करा के स्तर को बढ़ाने वाले हॉमोन को कम करके काम करता है ये उपवास और भोजन के बाद शरकरा किस तर को कम करता है साथ में वे रक्ट शरकरा का बहतर नियंतरन प्रदान करते है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन ओन नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद